हाय मेरे प्यारे बच्चों, welcome. This is your Sameer Kohli sir with another daily handout. 9818311846 मेरा मोबाइल नंबर है। इस पे हाई करें और अपनी क्लास लिखकर व्हाट्सएप कर दीजिए। हाई और क्लास लिखकर व्हाट्सएप कर दीजिए और आप ये असाइनमेंट्स पा सकते हैं मेरे स्टेटस को देख के। मैं आपको कोई मैसेज नहीं करूंगा, आप मेरा व्हाट्सएप स्टेटस स्टोरी होती है उसमें मैं असाइनमेंट ऑलमोस्ट कोशिश करता हूं डेली डालने की। और आप अगर ये असाइनमेंट पाना चाहते हैं तो व्हाट्सएप कीजिएगा हाई और क्लास। मैसेज मैं नहीं पढ़ पाता, मैं तो व्हाट्सएप भी नहीं पढ़ पाता, तो ये ध्यान दे लेना। दिस इज हाउ आपको असाइनमेंट टाइम से मिल जाएगा, टाइम से मिल जाएगा तो आप टाइम से कर भी पाओगे। तो यहां पर थोड़ा सा, थोड़ा सा आज मैं हमने थोड़ा सा लेवल बढ़ाया असाइनमेंट्स का। पहला क्वेश्चन, जो पहली बार ये असाइनमेंट देख रहे हैं उनसे तो रिक्वेस्ट है मुझे 2 3 4 5 10 मिनट के लिए पॉज कर दो और पहले ये वाला असाइनमेंट करो, पहले ये वाला असाइनमेंट करो, then we will see how we have to proceed. First वाला क्वेश्चन बोलता है find the sum of up to 12 terms. ये तो समझ नहीं आया, find the sum up to 12 terms. तो जब भी सम वाली बात आ रही है तो वो बच्चा जिसका मैथ्स बहुत वीक होगा वो कहेगा सर अरिथमेटिक प्रोग्रेशन जैसी फीलिंग आ रही है, ये कुछ अरिथमेटिक प्रोग्रेशन वाली कहानी लग रही है। तो अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में जो पहली टर्म होती है वो ये होती है, मैंने यहाँ कैपिटल ए लिख दिया, A minus B upon A plus B, ये पहली टर्म हो गई सर। कॉमन डिफरेंस डी होता है, मैं यहाँ कैपिटल डी लिख रहा हूं। कॉमन डिफरेंस निकालने के लिए आगे वाली टर्म में से पीछे वाली टर्म को माइनस करा जाता है। Three A minus two B upon A plus B में से माइनस करेंगे A minus B upon A plus B. यहां बड़ा क्रिटिकल बात है, बड़ा ही नाजुक चीज है कि ब्रैकेट बना के चलना। ब्रैकेट नहीं बनाओगे तो माइनस की एक गलती कर बैठोगे और मार्क्स खो बैठोगे। तो कॉमन डिफरेंस हो जाएगा, एलसीएम आ जाएगा ए प्लस बी, शुक्र है कि एलसीएम ने हमें पंगे नहीं लिए। ऊपर आ जाएगा three A minus two B minus A plus B, three A में से ए जाएगा, कॉमन डिफरेंस आ जाएगा टू ए, और माइनस बी, टू बी में से बी जाएगा, minus B upon A plus B, ये कॉमन डिफरेंस आ जाएगा। ये फर्स्ट टर्म आ गई और ये कॉमन डिफरेंस आ गया। अब क्या वो कहता है find the sum up to 12 terms. तो माता रानी का नाम लो, सम ऑफ एन टर्म्स का फॉर्मूला होता है N upon two, two A plus N minus one into D. अभी भी कहूंगा मुझे पॉज कर दो और इसका सवाल का जवाब खुद से करो। चाहूंगा तो मैं यही कि आप निकालो। तो बच्चा कहेगा ओके सर, यहां पर 12 टर्म्स बोला है तो 12 upon two into two A, two into A, A minus B upon A plus B plus 12 minus 1 into common difference is two A minus B upon A plus B. Class अगर साथ है 12 अपॉन टू इज 6, ऊपर खोलोगे तो two A minus two B upon A plus B plus 12 में से 1 जाएगा 11 into two A minus B upon A plus B. इसमें बस ये कैलकुलेशन मिस्टेक होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। सिक्स बाहर है, अंदर LCM is A plus B, two A minus two B plus twenty two A minus eleven B. Six into twenty two plus two is twenty four A minus thirteen B upon A plus B. आप यहीं पे आंसर छोड़ सकते हो। This is the sum of up to twelve terms. घबराना नहीं, घबराए हो आप, घबराओ इसी के लिए तो ये क्वेश्चन दिया गया है, बट आपने घबराना नहीं है। क्वेश्चन नंबर टू ध्यान से पढ़ना, थोड़ा बहुत करने का प्रयास करना, थोड़ा बहुत। क्वेश्चन नंबर टू को ध्यान से देखो क्या बोलता है। Show that the sum of all AP, show that sum of an AP, show that sum of an AP whose first term is a. जय माता दी। First term is a, second term is B, second term is B and last term is C. Last term is C is equals to this. ओ तेरी चक्कर आ गए भाई, सच्ची में चक्कर आ गए, हालत खराब है भाई। ये प्रूव करना है कि sum of n terms of an AP ये है। Sum of n terms of an AP अगर ढंग से किया हो तो n upon two, two A plus n minus one into D होता है, या फिर सम ऑफ एन टर्म्स अगर ढंग से किया हो तो n by two A plus L होता है, लास्ट टर्म। एक तेज बच्चे को पता होना चाहिए कि उसके पास क्या नहीं है। उसके पास नंबर ऑफ टर्म्स नहीं है, उसके पास कॉमन डिफरेंस नहीं है, दो चीजें नहीं है। अगर मैं यहां पर आता हूं, इस फॉर्मूले में आता हूं, तो मेरे पास लास्ट टर्म नहीं है, नंबर ऑफ टर्म्स नहीं है, तो मैं कैसे करूं? नंबर ऑफ टर्म्स भी नहीं है और कॉमन डिफरेंस भी नहीं है, तो क्या करूं? बच्चा कहेगा कुछ तो दिमाग लगेगा ना। ए टू जो बराबर होता है वो बराबर होता है A plus common difference is equals to B. A two बराबर होता है ए प्लस डी, तो कॉमन डिफरेंस बराबर आ गया बी माइनस ए। बच्चा कहेगा ओके, कॉमन डिफरेंस आ गया बी माइनस ए। अपनी जिंदगी में जो भी कमाओ मस्ती जरूर करो थोड़ी सी, हमारा कॉमन डिफरेंस आ गया। बट बात तो वहीं रुक गई ना, एन नहीं दे रखा, नंबर ऑफ टर्म्स नहीं दे रखी, तो अब क्या करें? बच्चा बोलेगा ए एन, ध्यान देना गाइस, ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D. A N दे रखा है, लास्ट टर्म हमें दे रखी है, ए एन दे रखा है C is equals to A plus N minus one into common difference है B minus A. C minus A is equals to N minus one into B minus A, तो n minus one is equals to C minus A upon B minus A. इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर जाके डिवाइड। थोड़े नंबर्स अजीब अजीब से आते हैं तो चक्कर से आने लगते हैं, चक्कर नहीं आने देने, आपने अपने आप को संभाले रखना है। तो n बराबर हो जाएगा c minus A upon B minus A plus one, ये माइनस वन उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस वन, एलसीएम आ जाएगा b माइनस ए, बच्चा बोलेगा c minus A plus B minus A is equals to n. एक अच्छा बच्चा बोलेगा n is equals to b, पहले लिख दो b plus c minus two A upon B minus A. ये हमारा नंबर ऑफ टर्म्स आ गई। अब जाकर इतनी मेहनत करके नंबर ऑफ टर्म्स आई हैं। अब नंबर ऑफ टर्म्स अगर आई हैं तो एक प्यारा बच्चा बोलेगा सर आप चाहो तो ये वैल्यू यहाँ डाल सकते हो ग्रीन वाले में, और एक तेज बच्चा बोलेगा नहीं सर येलो वाले में डालो, येलो वाला इजी है, उसमें वैल्यू आराम से पुट हो जाएँगी। मैंने कहा ओके, कैसे? अगर आपने लिख लिया हो तो यहाँ पर जरा सा थोड़ा सा ध्यान देके चलना, इसको बहुत बहुत ध्यान से करना। सर आपने सिर्फ वैल्यूज पुट करनी है, तो सम ऑफ एन टर्म्स होता है n by two A plus L, n by two number of terms जो आपकी आई हैं, माता रानी का नाम ले लो, एन बाई टू जो है b plus C minus two A upon B minus A by into two, n by two तो ये हो गया, इनटू अगर दूसरे ब्रैकेट में आते हो आता है A plus L, first term plus last term, first term is A, last term is C. अगर ध्यान से देखो तो जो चाहिए वो आ गया, जो चाहिए वो आ गया, मैंने कर दिया, मुझे कोई वो नहीं है। अगर तुम्हें ये समझ आया तो मुझे बहुत खुशी है, और अगर तुम ये कर पाओगे तो मुझे तो क्या, तुम्हें भी क्या, सबको खुशी होगी। और खुशी खुशी में क्या करना है, ये चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना और अपने फ्रेंड्स को बताना मत भूलना, because this is your channel. ध्यान दीजिएगा। थर्ड क्वेश्चन देख लीजिए, वो कह रहा है for what values of alpha the pair of linear equations has will have no solution. No solution में एक बात तो ध्यान होगी, A one upon A two is equals to B one upon B two is not equals to C one upon C two. तो अगर कंडीशन बहुत खराब हो तो सबसे पहले मैं ए वन, बी वन और सी वन लिखूँगा, ए टू, बी टू और सी टू लिखूँगा, फिर देखूँगा मेरी जिंदगी मुझे कहाँ लेके जाती है। ए वन हो जाएगा अल्फा, बी वन हो जाएगा थ्री और सी वन हो जाएगा मेरा alpha minus three. A two हो जाएगा ट्वेल्व, बी टू हो जाएगा अल्फा और सी टू हो जाएगा अल्फा, अगर मैं सही जा रहा हूँ तो। और नो सॉल्यूशन की कंडीशन दे रखी है, तो alpha upon twelve, A one upon A two is equals to B one upon B two is not equals to alpha minus three upon alpha, C one upon C two. तो मैंने सबसे पहले इन दोनों को सॉल्व किया, तो alpha upon twelve is equals to three upon alpha, उधर आ जाओ Alpha square is equals to thirty six, तो अल्फा बराबर plus minus six. Under root thirty six करोगे तो सिक्स का स्क्वायर भी थर्टी सिक्स आता है, माइनस सिक्स का स्क्वायर भी थर्टी सिक्स आता है अगर साथ हो तो। मगर एक बार आपको ये वाला भी करना पड़ेगा, नॉट इक्वल्स टू वाला भी, तो वो भी करते हैं। Three upon alpha is not equals to alpha minus three upon alpha. ये स्टेप्स देख लेना, ये स्टेप मिस करोगे तो आधा नंबर चला जाएगा, ये उधर आ जाएगा। Three alpha is not equals to, ये इधर आ जाएगा alpha square minus three alpha. तो क्लास बोलेगी इसको भी इधर ही ले आओ, zero is not equals to alpha square minus three alpha, वो प्लस थ्री अल्फा उधर आके माइनस थ्री अल्फा, तो zero is equals not equals to alpha square minus six alpha, alpha common, alpha minus six is not equals to zero. ये बोला, इसका मतलब ये हुआ alpha is not equals to zero और alpha minus six is not equals to zero. तो alpha is not equals to minus six उधर जाके प्लस सिक्स हो गया। एक जगह अल्फा प्लस माइनस सिक्स आ रहा है, एक जगह लिखा हुआ है कि alpha should not be equals to six, तो आप लिखोगे from one and two, from one and two alpha की एक ही वैल्यू आएगी माइनस सिक्स। अगर आपने यहाँ तक बिना मदद के निकाला है तो आपकी पोजीशन मैथ्स में बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। क्वेश्चन इजी है बट पूरे नंबर नहीं देखे जाता, ये बात याद रख लेना। बड़े-बड़े टॉपर्स के सौ नंबर जो नहीं आते ना, वो इन छोटी-छोटी गलतियों से नहीं आते। तो आप लोग अगर समझदार हो तो आप इसको करके चलोगे। लास्ट वाला क्वेश्चन बोल रहा है फाइंड द फाइंड कॉस की पावर फोर ए माइनस साइन की power four a in terms of cos A. वो कह रहा है फाइंड कॉस की पावर फोर ए माइनस साइन की power four a in terms of, in terms of cos A. तो मैंने कहा समझ नहीं आया। कई बार क्वेश्चन हमें आता है बट क्वेश्चन की भाषा अच्छे अच्छे को नहीं समझ आती, ये ध्यान दे लेना। तो बच्चे ने कहा सर मुझे तो एक फीलिंग आ रही है सर, कॉस स्क्वायर ए का whole square minus sine square A का होल स्क्वायर कर दो और फिर एक फॉर्मूला लगा दो। अब आता तो कुछ है नहीं, थोड़े पंगे ले लो, A minus B into A plus B. मैंने कहा जय माता दी। बच्चे ने कहा ये आ जाएगा cos square A plus sine square A और ये आ जाए इंटू हो जाएगा cos square A minus sine square A. तो इसको देखकर बच्चा मुस्कुराने लग गया क्योंकि ये तो हमारी जन्म सिद्ध आइडेंटिटी है। कौन सी आइडेंटिटी है? Cos square theta plus sine square theta is equals to one. तो one into cos square A minus sine square A. अब क्वेश्चन को थोड़ा सा पढ़ने की कोशिश करते हैं। वो कह रहे हैं in terms of cos, cos A. यार मेरे को ना दो हजार रुपए दे दे सौ सौ के नोट में, दो हजार रुपए दे दे सौ सौ के नोट में, मतलब give me two thousand rupees in terms of hundred rupees, in terms of सौ रुपए के नोट के टर्म्स में मुझे दो हजार रुपए दे दे। तो इसमें बच्चे ने कुछ नहीं करना, कॉस स्क्वायर ए माइनस, ये तो कॉस की टर्म्स में है ही, साइन स्क्वायर ए को लिख दोगे one minus cos square A, तो क्लास बोलेगी cos square A minus one minus into minus plus cos square A, तो सारा का सारा आंसर आ गया cos square A plus cos square A is two times cos square A minus one. सारे का सारा एक्सप्रेशन आ गया in terms of cos square A या कॉस ए, सारा का सारा आंसर आ गया in terms of cos A. दस बारह मिनट में हमारे तीन चार चैप्टर की रिवीजन हो गई और आपको आपकी पोजीशन पता चल गई कि कोई भी चलता फिरता टीचर अगर आपसे कोई चीज पूछता है कि हाँ भाई ये वाला बता, ये वाला बता, तो मम्मी आज मेरे से चार पूछे गए थे फ्री ऑफ कॉस्ट, चारों में से चारों आते थे, चारों में से तीन आते थे, चारों में से जीरो आते थे, बट मैंने चारों ट्राई जरूर करे। वो बच्चा भी कामयाब है जो ट्राई जरूर करेगा। और अगर अच्छा लगता है तो subscribe to our channel right now. जय माता दी, खुश रहो और औरों को भी भैया खुश रहने दो।